नमस्कार। कभी भारत में हर रोज़ दो या तीन किलोमीटर सड़क बनती थी, लेकिन जब से सड़क परिवहन मंत्री नितिन गडकरी बने हैं, तब से भारत में हर रोज़ 40 किलोमीटर सड़क बन रही है। आप हैरान होंगे सुन के कि कोरोना काल में भी 30 किलोमीटर रोज सड़क बनती थी और अब 40 का लक्ष्य है। कहते हैं एक बार रावण ने स्वर्ग की पौड़ी बनाना शुरू की। वो चाहता था कि लंका से एक सीढ़ी बनाए जो सीधी स्वर्ग तक जाए, और कितना समय लगेगा ये उसे पता नहीं था। उसी सलाह में करता रहा, कभी किसी से पूछता, कभी किसी से पूछता, वो स्वर्ग की पौड़ी बन ना सकी। क्यों? पूछताछ ज़्यादा थी, काम हो नहीं रहा था। इसी वजह से अगर होता था तो बहुत काम होता था। अब मुझे ये समझ नहीं आ रही कि हमारी स्मार्ट सिटी में एक आधा किलोमीटर का स्ट्रेच है, मैं अप्सरा रोड की बात कर रहा हूं, आधा किलोमीटर का स्ट्रेच एक साल हो गया है और अभी तक पूरा नहीं हुआ। एक साल में कितनी परेशानी आई उस रोड के ऊपर, आप इमेजिन नहीं कर सकते। यहां तक कई दुकानदारों का काम बिल्कुल बंद हो गया, खत्म हो गया। वहां मुलाजिम जो काम कर रहे थे उन्हें निकाल दिया गया, लेकिन अभी भी ये सड़क पूरी नहीं हुई। स्मार्ट सिटी है, स्मार्ट रोड बन रही है। अगर आप यही आपकी स्पीड रही तो आप जानते हैं जम्मू में इस स्मार्ट सिटी की जो रोड्स आप बनाना चाहते हैं, जिसे उखाड़े जा रहे हैं, कितने साल लगेंगे? आधा किलोमीटर का स्ट्रेच जो है एक साल हो गया है और अभी भी कम से कम छः महीने और लगेंगे। यही हाल रहा तो बाकी जम्मू में जो उखाड़ा हुआ है, लोगों के काम बंद हुए हैं, लोगों को आने जाने की असुविधा है। ठीक है, हम मानते हैं इस बात को, कोई चीज़ अच्छी बनने के लिए हमें थोड़ा बहुत सफ़र करना पड़ता है, एक अच्छी चीज़ सामने आएगी, लेकिन इतना भी नहीं। आखिर क्या बात है? बहुत सी जगह हमने काम देखे हैं चलते हुए, यहाँ भी, भारत के अंदर भी, विदेशों में भी। रात के अंधेरे में काम चलता है, सुबह आते हैं, देखते हैं सड़क पूरी हो चुकी होती है काफ़ी हद तक, काम बंद नहीं होता, लोगों का व्यापार बंद नहीं होता, आना जाना बंद नहीं होता, किसी किस्म की रुकावट नहीं होती। यहाँ तो रात के क्या शाम को भी कोई काम करने को तैयार नहीं है। एक साल बीतने के बाद भी अभी भी छः महीने और लगेंगे। क्या यही स्पीड रहेगी स्मार्ट सिटी की? तो बाकी का क्या हाल होगा? पक्के डंगे का क्या हाल होगा? डिगियाने में जो खड़ा उसका क्या हाल होगा? जानते हैं इस वक्त कितनी प्रॉब्लम है ट्रैफिक की। सुबह के समय गंग्याल से लेके लास्ट मोड़ तक जाम लगा होता है। वजह, आपने सड़कें उखाड़ी हुई हैं। उखाड़ने में तेजी है, बनाने में तेजी क्यों नहीं? अगर नितिन गडकरी एक दिन में 40 किलोमीटर रोड बना सकते हैं तो आप कम से कम दो महीने में तो बना दो एक किलोमीटर। कि दो महीने, तीन महीने, चार महीने, एक साल से अभी तक एक आधा किलोमीटर रोड नहीं बन पाई। कब तक आखिर लोगों को आप इस तरह से तंग करते रहोगे स्मार्ट सिटी के नाम पे? अब समय आ गया है कि काम को जल्दी से जल्दी ख़त्म किया जाए, नहीं तो बचे हुए व्यापार जो है वो भी लोगों के तबाह हो जाएंगे। नमस्कार।